अईसलाम अलेकुम विविवस्, आज की वीडियो के अंदर मैं आप से डाकूमेंट कंटूलर के इंटर्वे के बारे में बात करूँगा कि अगर आपको डाकूमेंट कंट्रोलर के इंटर्वे के लिए कॉल आती है तो वहां से आपको किस तरह की questions को पूछे जा सकते हैं और आप किस तरह से उनका effectively reply करें ताके आपको वहां पर job मिल जाए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा से बताते चलूँ कि मैं आज बाहर हूँ, अबुदावी काउनिश पे बैठा हुआ हूँ तो वीडियो की quality अगर disturb होती है या आपको सुनने में कोई problem हाती है तो मैं मादरखा हूँ, कोई भी जो interview होता है उसके basically तीन section होते हैं, पहला section इंट्रोडक्शन पर मनहसर होता है, जो दूसरा है वहां पर technical आपसे पूछने हैं, जो third है वह आपसे एक test लेंगे किसी भी, family, same ही होता है, जिसमें आपसे यही पुछा है था कि आप अपने बारे में बताएं, आप कहां पर काम करते रहे हैं, आपकी age क्या है, क्या experience है, यह सारा कोच है, तो उसकी detail में मैं नहीं जाओंगा, जो technical aspect है, मैं उसको थोड़ा सा detail के साथ बताओंगा, ताकि आपको clear हो सक होता है, तो document controller का basic काम होता है, वो यह है कि किसी भी company या किसी भी जो project है, उसके अंदर जितने भी incoming or document होते हैं, उनको save करना, उनको store करना, चाहे उनकी electronic या soft copy है, या hard copy है, तो उनको एक procedure के तहत store करना, और फिर दुबारा दुरूर पढ़ने पर उनको retrieve करना, और reproduce कर करके, मतलका शर्क्स या मतलका company को issue करना, बगार को time जाय किये, तो यह जो है, वो basic document controller का काम होता है, अब जो second है, वो आप से यह पूछेंगे कि अच्छा आप इसकी activities के बारे में होता है, कि document controller की activities हैं, वो क्या होती है, तो document controller की activities हैं, वो यह हैं, कि जो incoming documents होते हैं, उनको receive करना, उनको stamp करना, अपने जो project manager है, जो या जो भी director है, उसके सामने उनको present करना, वो जो distribution आपको लिख के दे, उसके मताबक उसकी copy यह त्यार करना, और उनको company के अंदर या company के बार distribute कर देना, या फिर जो outgoing document होते हैं, for example, go transmittal होते हैं, उनको create करना, जैसे कि shop drawing transmittal है, document transmittal है, material submittal है, inspection request है, RFI है, या इसके लावा confirmation of verbal instruction है, और इस तरह के दूसरे जाकर documents है, जिनके नाम change हो सकते हैं, तो उनको create करना, उनके साथ मतलका documents को attach करना, और फिर उनको project manager के sign के साथ करवाने के बाद, आप की copy यह त्यार करते हैं, और उनको issue कर देते हैं, और उनकी master copy होती ह आपके पास, आप save भी कर लेते हैं, और उनको file भी कर लेते हैं, तो यह काम हो जाता है, उसके बाद आपका काम है logging करना, logging जो है, वो document controller में, यह document controller का जो काम होता है, उसमें वो एक read की हड़ी की हैसियत रखता है, मैंने यह जो आपको बताया है, कि आप कोई भी document मिंटों क के अंदर retrieve कर सकते हैं, तो वो इसी सूरत में कर सकते हैं, अगर आपने logging उसकी सही तरह से की हुए होती है, तो logging is like spine card of document control system, तो इसको आपने बहुत अच्छे तरीके से करना है, तीसरा काम जो आपका होता है, वो report writing है, और देली report है, monthly report है, weekly, by weekly, जो भी report है, वो आपने career करन होती है, अगर कोई memo होता है, internal memo वो आपने draft करना होता है, तो letter होगए रहा है, तो आपने लिकना होता है, और इस तरह कि जो काम है, administration के काम पाज़ेंपल, जो साइट में, stationary, या penalty, पैंटरी वेगर आपके जो काम होते हैं, वो आपने करने होते हैं, ताकर आप मेंटेन रख होता है, कि इसके लावब भी अगर को काम होंगे, तो आपको करने पड़ेंगे, जो कि वक्तन वक्तन जैसे कि आपका manager सोचता है, कि ये काम जरूरी है, तो आपको कह सकते हैं, तो basic जो आपकी duties हैं, वो यही है, जो आपकी responsibility हैं, वो यही questions आपके बारे में पुछे कि ये जी format है, आप उसको बना के दें, कोई formula गया लगे हुए हैं, तो आप उसमें लगा दें, और सेम वैसा format करें, और इसके बाद दूसरा आपको word की code file दे देंगे, ये word का letter दे देंगे, ये letter आप इसका reply लिखें या letter सेम बना कर दें, तो basically उनको चेक करना होता है, कि आप ये काम कर सकते हैं, तो ये है, या आप चे कोई email लगवा सकते हैं, तो ये आपको test होता है, जो आपको देना आता है, तो अगर आप ये सारे काम अच्छे दरीके से उनको करके दे रहते हैं, तो इंशाला आपकी selection वहां पे हो जाती है,